नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में R S Aggarwal maths class six exercise eight C question number three के फाइव नंबर क्वेश्चन को बनाने के लिए सीखेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री में कहता है ऐड करने के लिए, तो हम इसको ऐड करेंगे। अब सवाल उठता है कि किसे किसे ऐड करना है, तो सबसे पहले यहाँ देखेंगे ये पहला एक्सप्रेशन है, इस एक्सप्रेशन को हम इस एक्सप्रेशन के साथ और इस एक्सप्रेशन के साथ ऐड करेंगे, मतलब इन तीनों एक्सप्रेशन को ऐड करना है। तो ऐड के रूप में लिखते हैं इसको। सबसे पहले पहला एक्सप्रेशन इसको लिखेंगे हम लोग ब्रैकेट का प्रयोग करते हुए, bracket x cube, x cube plus y cube, y cube minus z cube, minus z cube plus three x y z, three x y z, और ये ब्रैकेट यहाँ बंद हो गया। अब हम इसको लिखेंगे इस एक्सप्रेशन को ब्रैकेट का प्रयोग करते हुए, ठीक है। चलिए ब्रैकेट का प्रयोग करते हुए हम पहले ये प्लस का साइन दे लिए और ब्रैकेट का प्रयोग करते हुए लिखते हैं minus x cube plus y cube plus z cube minus x six x y z minus six x y z, और यहाँ कोमा है मतलब ब्रैकेट बंद हो गया। फिर हम प्लस का साइन लगाकर इस एक्सप्रेशन को लिखेंगे, है ना, bracket x cube minus y cube minus z cube minus eight x y z, bracket बंद। अब इसके बाद हम लोग ब्रैकेट को ओपन करेंगे। ब्रैकेट को ओपन करने के लिए हमें ध्यान दिया जाता है कि ब्रैकेट के बाहर यदि प्लस का साइन रहता है तो अंदर में जैसे के तैसे लिखते हैं। तो ब्रैकेट के बाहर प्लस का साइन है इसलिए अंदर में जैसे लिखा है उसी तरह से हम लोग लिखेंगे। X cube x cube plus plus y cube y cube minus z cube minus z cube plus three x y z. फिर इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे। तो इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो देखेंगे ब्रैकेट के बाहर क्या है, तो ब्रैकेट के बाहर प्लस का साइन है। तो जब ब्रैकेट के बाहर प्लस का साइन रहता है तो अंदर में जैसे लिखा है वैसे लिखना है। चलिए लिखते हैं minus x cube minus X cube plus y cube y cube plus z cube plus z cube minus six x y z, six x y z. अब इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो ब्रैकेट के बाहर प्लस के साइन, तो अंदर में जैसे लिखा है वैसे लिख देना है। प्लस एक्स क्यूब है तो plus x cube minus y cube minus z cube minus eight x y z. अब ये हमारा एक एक्सप्रेशन हो गया। इसके बाद हमें करना क्या है कि जितने भी एक्स क्यूब वाला टर्म है उसे हम एक तरफ ले आएंगे तीनों को। चलिए एक्स क्यूब, फिर ये माइनस एक्स क्यूब है, माइनस एक्स क्यूब, फिर ये प्लस एक्स क्यूब है तो प्लस एक्स क्यूब। अब हम लोग वाई क्यूब वाला को ले आएंगे तो यहाँ है plus y cube plus y cube, फिर ये भी है plus y cube plus y cube, फिर ये है minus y cube minus y cube. अब हम लोग जेड क्यूब वाला लेंगे, यहाँ है माइनस जेड क्यूब तो माइनस जेड क्यूब, फिर यहाँ है plus z cube plus z cube, फिर यहाँ है minus z cube minus z cube. अब यहाँ हम एक्स वाई जेड वाला लेंगे तो यहाँ क्या है plus three x y z, फिर यहाँ है minus six x y z minus six x y z, फिर यहाँ है minus eight x y z. अब हम एक बार में इसको यहाँ से यहाँ तक सॉल्व करेंगे, फिर दूसरा बार में वाई वाला करेंगे, फिर जेड वाला करेंगे, फिर एक्स वाई जेड वाला को। ठीक है, चलिए इसको शुरू करते हैं। प्लस एक्स क्यूब और माइनस एक्स क्यूब, मतलब वन एक्स क्यूब में वन एक्स क्यूब माइनस हो जाएगा, क्या बचेगा, जीरो बचेगा। ये दोनों ऐसे कट भी सकता है और हमारा क्या बचा, एक्स क्यूब बचा। तो यहाँ हम लोग लिखें एक्स क्यूब। अब यहाँ देखेंगे आप कि ये प्लस वाई क्यूब और प्लस वाई क्यूब ये दोनों मिलेंगे तो टू वाई क्यूब होगा और उसमें फिर वन वाई क्यूब माइनस हो जाएगा, तो बचेगा one minus one y cube बचेगा। या फिर ऐसे भी आप देख सकते हैं, ये माइनस वाई क्यूब और ये प्लस वाई क्यूब, ये दोनों कट गया तो क्या बचा, प्लस वाई क्यूब बचा, प्लस वाई क्यूब। अब जेड वाला में देखिए माइनस जेड क्यूब और प्लस जेड क्यूब, ये दोनों जीरो हो जाएगा, बचा क्या minus z cube minus z cube. चलिए अब इसको देखते हैं, यहाँ पर plus three x y z, इसमें माइनस करना है सिक्स वाई जेड। तो फार्मूला हमारा कहता है कि जब भी एक प्लस और दूसरा माइनस हो तो अधिक से कम को माइनस करते हैं और अधिक का साइन प्रयोग में लाते हैं। तो अधिक ये है सिक्स एक्स वाई जेड वाला, इसका साइन है माइनस तो माइनस दिए, और सिक्स एक्स वाई जेड में three x y z minus करेंगे तो क्या बचेगा, थ्री एक्स वाई जेड बचेगा। अब इसमें फिर माइनस करना है एट एक्स वाई जेड, ये भी माइनस और ये भी माइनस, तो क्या होगा, दोनों माइनस मिल करके एक माइनस बनेगा और ये दोनों मिल जाएगा, तो थ्री एक्स वाई जेड और एट एक्स वाई जेड मिल जाएगा, तो क्या बनेगा, एट और three eleven x y z. X cube plus y cube minus z cube minus eleven x y z, ये हमारा फाइव का क्या हुआ, आंसर हुआ। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को समझ में आया होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।